हेलो दोस्तों, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज कोर्स की चौथी क्लास में खुशामदीद। दोस्तों, आज मैं आपको डिविडेंड के बारे में तमाम इन्फॉर्मेशन दूंगा, तो बगैर टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, डिविडेंड बेसिकली दो तरह के होते हैं, एक होता है इंटरिम डिविडेंड और एक होता है फाइनल डिविडेंड। हर कंपनी बारह महीने का साल गुजारती है और इन बारह महीनों में चार फाइनेंशियल रिपोर्ट्स पेश करती है, यानी तीन क्वार्टरली रिपोर्ट्स और एक एनुअल रिपोर्ट। तीन क्वार्टरली रिपोर्ट्स ऐसे कि फ़र्ज़ करें एक कंपनी है जिसका साल जनवरी से शुरू हुआ और दिसंबर में ख़त्म हुआ, तो मार्च के बाद कंपनी एक बोर्ड मीटिंग करेगी जिसमें वो फर्स्ट क्वार्टर की रिपोर्ट पेश करेगी कि इन आखिरी तीन महीनों में यानी जनवरी से मार्च तक कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया है और कंपनी कितने प्रॉफिट या लॉस में गई है। और अगर वो कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करना चाहती है तो उसकी अनाउंसमेंट भी वो इसी मीटिंग में करेगी और ये डिविडेंड कहलाएगा इंटरिम डिविडेंड, क्योंकि ये डिविडेंड साल ख़त्म होने से पहले अनाउंस किया जा रहा है। इसी तरह वो कंपनी जून के बाद सेकंड क्वार्टर रिपोर्ट और सितंबर के बाद थर्ड क्वार्टर रिपोर्ट पेश करेगी और अगर इनमें भी कोई डिविडेंड अनाउंस होता है तो वो डिविडेंड भी इंटरिम डिविडेंड ही कहलाएगा। और साल ख़त्म होने के बाद कंपनी अपने शेयर होल्डर्स के साथ एक मीटिंग अरेंज करती है जिसको एजीएम यानी एनुअल जनरल मीटिंग कहा जाता है, जिसमें कंपनी की टॉप मैनेजमेंट शेयर होल्डर्स के सामने एनुअल रिपोर्ट पेश करती है और शेयर होल्डर्स को आगाह करती है कि कंपनी ने इस साल यानी आखिरी के बारह महीनों में कैसा परफॉर्म किया है। और इस मीटिंग में अगर कोई डिविडेंड डिक्लेयर किया जाता है तो वो इंटरिम नहीं बल्कि एनुअल डिविडेंड कहलाएगा, क्योंकि ये डिविडेंड साल ख़त्म होने के बाद अनाउंस किया जा रहा है। और इंटरिम डिविडेंड के सिनेरियो में लाजमी नहीं है कि अगर कंपनी डिविडेंड अनाउंस करे तो दे भी। कभी कभी ऐसे होता है कि कंपनीज इंटरिम डिविडेंड अनाउंस तो कर देती हैं, लेकिन फिर कोई एक्सपेंस आ जाता है या किसी और वजह से कंपनी वो इंटरिम डिविडेंड कैंसिल कर देती है और कानून के मुताबिक कंपनीज ऐसा कर सकती हैं। लेकिन अगर कंपनी फाइनल डिविडेंड अनाउंस कर दे तो उसको फिर वो कैंसिल नहीं कर सकती और वो डिविडेंड कंपनी को हर सूरत देना ही देना है। एक और बात कि पाकिस्तान में कंपनीज मुख्तलिफ तरीके से फाइनेंशियल ईयर गुजारती हैं, जैसे कुछ तो नॉर्मल यानी यकम जनवरी से इकतीस दिसंबर तक साल गुजारती हैं और कुछ जुलाई से जून तक। जैसे जब पाकिस्तान में बजट पेश होता है तो यकम जुलाई से अगले साल तीस जून तक का होता है, ऐसे ही अक्सर कंपनीज भी अपना फाइनेंशियल ईयर यकम जुलाई से शुरू करके तीस जून को ख़त्म करती हैं। तो अब बात करते हैं कि आप dividend kaise hasil kar sakte hain। डिविडेंड हासिल करने के लिए आपको चार तारीखों का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। Dividend declaration date, ex dividend date, record date और payment date. Dividend declaration date वो डेट होती है जिस दिन कंपनी डिविडेंड अनाउंस करती है। जैसे कि एक क्वार्टर खत्म होने के बाद जब कंपनी बोर्ड मीटिंग करेगी और क्वार्टरली रिपोर्ट पेश करेगी और साथ ही डिविडेंड भी अनाउंस करेगी तो वो डेट डिविडेंड डिक्लेरेशन डेट कहलाएगी। सिमिलरली साल खत्म होने के बाद जिस डेट को कंपनी एनुअल जनरल मीटिंग करती है और साथ ही डिविडेंड भी अनाउंस करती है तो वो डेट भी डिविडेंड डिक्लेरेशन डेट ही कहलाएगी। और इंटरिम डिविडेंड और फाइनल डिविडेंड की डिक्लेरेशन डेट कैसे देखते हैं ये मैं आपको वीडियो के एंड पर डिटेल से समझाऊंगा।
तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डेट है रिकॉर्ड डेट। रिकॉर्ड डेट वो डेट होती है जिस डेट पे आपका कंपनी का शेयर होल्डर होना मैंडेटरी है। कंपनी सिर्फ उसको ही डिविडेंड देती है जिसका नाम कंपनी की शेयर बुक में किसी स्पेसिफिक डेट को होता है। जब कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती है तो साथ ही रिकॉर्ड डेट भी अनाउंस करती है। जैसे मैंने इससे पिछली वीडियो में आपको सारा T plus two trade settlement का साइकिल समझाया था कि शेयर तीसरे दिन आपके सी डी सी अकाउंट में आपके नाम पर ट्रांसफर होते हैं, तो इसका मतलब है कि रिकॉर्ड डेट से मैक्सिमम दो दिन पहले तक ही आप शेयर खरीद सकते हैं। इससे ज़्यादा लेट करेंगे तो आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा। यहाँ आती है तीसरी इंपॉर्टेंट डेट जिसको कहते हैं एक्स डिविडेंड डेट, यानी excluding dividend date. Ex dividend date वो डेट होती है जिस दिन शेयर खरीदने पर आपको डिविडेंड नहीं मिलता और ये डेट रिकॉर्ड डेट से एक दिन पहले फॉल करती है। अब मैं आपको डिविडेंड का पूरा साइकिल समझाता हूँ जिससे चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। फ़र्ज़ करें एक कंपनी है एबीसी लिमिटेड, वो सितंबर का क्वार्टर ख़त्म होने के बाद यकम अक्टूबर को बोर्ड मीटिंग करती है जिसमें वो डिविडेंड डिक्लेयर करती है और साथ ही तीन नवंबर एज अ रिकॉर्ड डेट भी अनाउंस करती है। यानी आपके पास ऑलमोस्ट एक महीने का टाइम फ्रेम है शेयर खरीदने के लिए अगर आप डिविडेंड हासिल करना चाहते हैं तो। और आपने इस टाइम पीरियड में शेयर्स बाय करने हैं और होल्ड करके रखने हैं क्योंकि आपका तीन नवंबर को कंपनी की शेयर ट्रांसफ़र बुक में नाम होना लाजमी है। फ़र्ज़ करें आपने यकम अक्टूबर को शेयर खरीदे और नौ अक्टूबर को सेल कर दिए तो बारह अक्टूबर को शेयर उस बायर के नाम हो जाएंगे जिसको आपने शेयर सेल किए हैं और आप डिविडेंड की दौड़ से बाहर हो जाएंगे। तो आपने शेयर्स बाय करने हैं और एक्स डिविडेंड डेट तक होल्ड करके रखने हैं। तो हमारे एग्जाम्पल में डिविडेंड हासिल करने के लिए आप मैक्सिमम यकम नवंबर तक ही शेयर ले सकते हैं। इसके बाद अगर आप शेयर ख़रीदेंगे तो आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा। यानी अगर आप दो नवंबर को भी शेयर्स खरीदेंगे तो आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा क्योंकि शेयर्स आपके नाम ट्रांसफ़र होंगे चार नवंबर को और चार नवंबर को कंपनी की शेयर ट्रांसफ़र बुक क्लोज होगी। अब बुक क्लोज होने से क्या मुराद है? हर कंपनी बेसिकली रिकॉर्ड डेट से अगले सात से दस दिनों के लिए बुक क्लोजर डेट भी अनाउंस करती है। यानी हमारी एग्जांपल में फ़र्ज़ करें अगर तीन नवंबर रिकॉर्ड डेट है तो उससे अगले दिन यानी चार नवंबर बुक क्लोजर डेट होगी और हर कंपनी सात से दस दिनों के लिए अपनी शेयर ट्रांसफ़र बुक क्लोज रखती है। तो मान लेते हैं चार से दस नवंबर तक इन सात दिनों के लिए कंपनी अपनी शेयर ट्रांसफ़र बुक क्लोज रखेगी। ये सिर्फ मिसाल के लिए समझा रहा हूँ, वरना हर कंपनी की बुक क्लोजर डेट डिफरेंट होती है। तो चार से दस तारीख तक इन सात दिनों में शेयर्स किसी और के नाम ट्रांसफ़र नहीं होंगे और जो रिकॉर्ड डेट पे यानी तीन नवंबर को शेयर होल्डर्स थे उनके नाम पर ही शेयर ट्रांसफ़र बुक सात दिनों के लिए फ्रीज हो जाएगी। तो कंपनीज ऐसा क्यों करती हैं? कंपनीज ऐसा इसलिए करती हैं ताकि वो सारा कुछ सही से देख के सही सही लोगों तक उनके डिविडेंड पहुंचा दें और कोई कन्फ्यूजन ना हो। अगर शेयर्स मुसलसल किसी और के नाम ट्रांसफ़र होते रहेंगे तो कंपनी को सही से पता नहीं लगेगा कि किसको डिविडेंड देना है और किसको नहीं। तो ऐसी कन्फ्यूजन ना हो इसलिए कंपनी रिकॉर्ड डेट से अगले सात से दस दिनों के लिए शेयर ट्रांसफ़र बुक क्लोज रखती है। एक और बोनस टिप आपको बताता चलूँ कि अगर कोई कंपनी रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करती और सिर्फ बुक क्लोजर डेट ही अनाउंस करती है तो मोस्ट प्रोबेबली उससे पिछली वर्किंग डेट रिकॉर्ड डेट कहलाएगी। मसलन कोई कंपनी रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करती और कहती है कि बुक क्लोजर डेट पाँच जून से बारह जून है, तो इसका मतलब है रिकॉर्ड डेट चार जून को होगी और आप मैक्सिमम दो जून तक ही शेयर खरीद सकते हैं डिविडेंड हासिल करने के लिए। I hope this concept is clear.
तो अगली बात है कि शेयर कब सेल कर सकते हैं। अच्छा, अब इसके दो सिनेरियोज़ हैं। एक तो आप शेयर सेल कर सकते हैं एक्स डिविडेंड डेट को, क्योंकि वो दिन है एक्सक्लूडिंग डिविडेंड डेट यानी विदाउट डिविडेंड, और उस दिन जो भी शेयर खरीदेगा उसको डिविडेंड नहीं मिलेगा और आप बगैर किसी फिक्र के अपने शेयर सेल कर सकते हैं। लेकिन एक्स डिविडेंड डेट को भी आप शेयर सिर्फ तभी सेल कर सकते हैं अगर आपने शेयर्स पहले किसी टाइम बाय करके रख लिए थे और शेयर एक्स डिविडेंड डेट से पहले ही आपके नाम हो गए थे। यानी फ़र्ज़ करें अगर आप फर्स्ट नवंबर को शेयर्स खरीदते हैं तो शेयर्स आपके नाम तीन नवंबर को होंगे। तो अगर आपने शेयर्स अपने नाम होने से पहले ही दो नवंबर को, जो कि एक्स डिविडेंड डेट है, उस डेट को सेल कर दिए तो आप डिविडेंड कैसे लेंगे? तो अगर बिल्कुल लास्ट डे पे यानी हमारे केस में फर्स्ट नवंबर को आप शेयर्स खरीद रहे हैं तो रिकॉर्ड डेट से अगले दिन यानी चार नवंबर को आप शेयर सेल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने पहले से शेयर्स खरीद कर रखे हुए हैं, मान लें बारह अक्टूबर को ही आपने शेयर खरीद लिए थे, तो जाहिर है शेयर आपके नाम पंद्रह अक्टूबर को ट्रांसफ़र हो गए होंगे। तो इस केस में आप दो नवंबर को, जो कि एक्स डिविडेंड डेट है, बगैर किसी फिक्र के शेयर सेल कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको एक और बात समझाना चाहूँगा और इसको बहुत ध्यान से समझिएगा। फ़र्ज़ करें अगर कोई कंपनी है जो कहती है उसकी रिकॉर्ड डेट है चौदह जून दो हज़ार इक्कीस और चौदह जून दो हज़ार इक्कीस को है मंडे, तो इस केस में एक्स डिविडेंड डेट एक दिन पहले यानी तेरह जून बरोज़ इतवार की नहीं बल्कि लास्ट फ्राइडे की यानी ग्यारह जून दो हज़ार इक्कीस की होगी। वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि टी प्लस टू सिर्फ बिजनेस डेज पे ही ऑपरेट होता है। ऐसा नहीं है कि आप फ्राइडे को शेयर्स बाय करें और संडे को आपके सी डी सी अकाउंट में आ जाएं। अगर आप फ्राइडे को शेयर्स बाय करेंगे तो वो थर्ड बिजनेस डे को यानी ट्यूसडे को आपके सी डी सी अकाउंट में आएंगे। इसी वजह से अगर किसी कंपनी की रिकॉर्ड डेट मंडे को फॉल कर रही हो तो लास्ट डे जिस दिन आप शेयर बाय कर सकते हैं डिविडेंड हासिल करने के लिए वो पिछले वीक का थर्सडे बनता है। इस लिहाज से थर्सडे कहलाएगा टी डे, फ्राइडे कहलाएगा टी प्लस वन और मंडे कहलाएगा टी प्लस टू, जिस दिन शेयर्स आपके नाम ट्रांसफ़र हो जाएंगे, जो कि है रिकॉर्ड डेट। तो I hope this concept is clear too. इसकी एक प्रैक्टिकल एग्जांपल भी मैं आपको वीडियो के एंड पे इंशाल्लाह ज़रूर दूंगा। अच्छा, अब लोग सवाल पूछते हैं कि हम शेयर्स खरीदें और डिविडेंड हासिल करके शेयर सेल कर दें तो क्या इसमें हमें फ़ायदा होगा? तो इस टेक्निक में हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है कि आपको हमेशा फ़ायदा होगा या नहीं। वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि ज़ाहिर है सारे इन्वेस्टर्स चाहेंगे कि हम डिविडेंड हासिल करें और डिविडेंड हासिल करने के बाद शेयर्स बेच दें। तो जब सारे इन्वेस्टर्स अपने शेयर्स सेल करना शुरू कर देंगे तो इसके नतीजे में शेयर प्राइस गिर जाएगी, क्योंकि शेयर की सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी और डिमांड कम, यानी शेयर्स बेचने वाले ज़्यादा हो जाएंगे और शेयर्स खरीदने वाले कम। मिसाल के तौर पे एक कंपनी है जिसका शेयर सौ रुपये का है और वो दस रुपये डिविडेंड अनाउंस करती है, तो आइडियल सिनेरियो तो यही होगा, सौ रुपये का शेयर ख़रीदें, दस रुपये डिविडेंड हासिल करके सौ रुपये का ही शेयर वापस सेल कर दें और पर शेयर दस रुपये प्रॉफिट बना लें। लेकिन अब जब एक्स डिविडेंड डेट आएगी तो मार्केट में सारे इन्वेस्टर्स अपने शेयर सेल करना शुरू कर देंगे और जो शेयर सौ रुपये का था वो एक्सेसिव सप्लाई की वजह से अस्सी नब्बे रुपये का रह जाएगा। तो इस लिहाज से जहां आपको सौ रुपये पर दस रुपये का फ़ायदा होना था, उल्टा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि आपका सौ रुपया वहीं का वहीं रहा और उल्टा शेयर ट्रेड करने से आपको broker की फ़ी भी बढ़ गई। तो डिविडेंड लेके शेयर्स बेचने वाली स्ट्रेटजी आपको फ़ायदा देगी या नहीं, इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है। आपके चांसेस फिफ्टी फिफ्टी हैं, कभी शेयर प्राइस नीचे आती है और कभी नहीं, हर सिनेरियो डिफरेंट हो सकता है।
तो नेक्स्ट डेट है पेमेंट डेट। ये वो डेट होती है जिस दिन कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड की अमाउंट उनके बैंक अकाउंट्स में क्रेडिट कर देती है और ये डेट फिक्स नहीं होती। ज़्यादातर कंपनीज रिकॉर्ड डेट के एक डेढ़ महीने बाद डिविडेंड की पेमेंट कर देती हैं। तो चलिए इन सारी डेट्स का एक क्विक रिकैप कर लेते हैं। डिविडेंड डिक्लेरेशन डेट वो डेट होती है जिस दिन कंपनी डिविडेंड अनाउंस करती है। एक्स डिविडेंड डेट वो डेट होती है जिस दिन शेयर खरीदने पर आपको डिविडेंड नहीं मिलता। डिविडेंड रिकॉर्ड डेट वो डेट होती है जिस दिन आपका कंपनी का शेयर होल्डर होना ज़रूरी है और डिविडेंड पेमेंट डेट वो डेट होती है जिस दिन शेयर होल्डर को पेमेंट मिल जाती है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि डिविडेंड हासिल करने का सही तरीका क्या है और कौन से शेयर होल्डर्स होते हैं जो डिविडेंड से फ़ायदा उठाते हैं। तो मैं आपको सिर्फ अपनी थॉट्स बताता हूँ, आप चाहें तो मेरी बात से बिल्कुल डिसएग्री कर सकते हैं। तो मेरे मुताबिक डिविडेंड सिर्फ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए है, जो शेयर्स खरीद कर होल्ड करके बहुत अरसे तक रखते हैं और हर साल या हर क्वार्टर मुसलसल डिविडेंड हासिल करते रहते हैं। ऐसा नहीं है शेयर लिया, डिविडेंड हासिल करके शेयर सेल कर दिया। इस तरह आपके रिटर्न्स बहुत मिनिमल से होंगे या होंगे ही नहीं। वॉरेन बफे कहते हैं कि आपको डिविडेंड री इन्वेस्ट करने चाहिए। यानी मिसाल के तौर पे एक कंपनी है जिसका शेयर पचास रुपये का है और वो कंपनी एनुअली तीन रुपये डिविडेंड देती है और आपने उस कंपनी के पाँच सौ शेयर्स खरीदे हुए हैं, तो इस हिसाब से कंपनी आपको पंद्रह सौ रुपये डिविडेंड देगी। अब अगर आप इन पैसों को खर्च करने की बजाय उसी कंपनी में वापस री इन्वेस्ट कर दें, यानी मज़ीद शेयर्स खरीद लें, तो आपके पाँच सौ शेयर्स बढ़कर पाँच सौ तीस हो जाएंगे और नेक्स्ट ईयर आपको पंद्रह सौ की बजाय पंद्रह सौ नब्बे रुपये डिविडेंड मिलेंगे। इसी तरह अगर आप डिविडेंड री इन्वेस्ट करते जाएँ तो कुछ सालों के बाद आप बहुत ज़्यादा अमीर हो जाएंगे। इसको कहते हैं कंपाउंडिंग और आइंस्टाइन इसके बारे में कहते हैं, compound interest is the eighth wonder of the world, he who understand it earns it, he who doesn't pays it. यानी कंपाउंडिंग दुनिया का आठवां अजूबा है और वॉरेन बफे की ज़ुबान में इसको कहते हैं स्नोबॉल इफेक्ट। जैसे ऊपर से बर्फ़ की बॉल बना के फेंको तो नीचे पहुंचने तक वो बहुत बड़ी हो जाती है। इसी तरह अगर आप डिविडेंड्स री इन्वेस्ट करते रहें तो एक टाइम आएगा कि आप इतने अमीर हो जाएंगे कि शायद आप पूरी कंपनी ही खरीद लें। मैं मजाक नहीं कर रहा, वॉरेन बफे ने भी अपनी सारी दौलत ऐसे ही बनाई है और अब वो बारह से ज़ायद कंपनीज़ के होल ओनर हैं, यानी ये बारह कंपनीज टोटल उनकी हैं और पैंतालीस कंपनीज़ में पार्शल ओनर हैं। तो अकॉर्डिंग टू वॉरेन बफे और मेरा मशवरा भी यही है कि आपको हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए सोचना चाहिए और हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टिंग करनी चाहिए। स्टॉक मार्केट से जितने भी लोग अमीर बने हैं वो सब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करके ही अमीर बने हैं, डेली trading से कोई भी अमीर नहीं बना। तो ये तो थी मेरी थॉट्स अबाउट डिविडेंड्स। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर डिविडेंड डिक्लेरेशन डेट्स कैसे देखते हैं।